आज हम डिसकस करने वाले हैं लास्ट पूर मंच स्ट्राटीजी फॉर केमिस्ट्री बोर्स 2023 जैसे कि हम सबको पता है कि हमारे बोर्ड एक्जाम में मैक्सिमम फूर मंच ही बाकी है तो इन फूर मंच में हमें किस तरीके से प्लैन आउट करना है ताकि हमारे बोर्स में जो है 90 प्लस मांक्स आ जाए और हम इतना अच्छे से प्लैनिंग करेंगे कि आपको डेफिनेटली आप अगर यह प्लैनिंग फॉलो करते हैं तो आपको डेफिनेटली 90 प्लस मांक्स जो है बोर्ड एक्जाम में आने वाले तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और सभी प्लानिंग को ध्यान से समझ लेना अब हमें क्या करना है कि जैसे कि हमें पता है कि बोर ट्वेंटिटी फईंटी थी के लिए हमारे पास में जो है वो पूरे 10 चाप्टर से रइट अब इन टेंच चाप्टर में हम देख सकते हैं कि हमारे पास में इन और गयनिक के दो यह जो तीन चाप्टर से हैं इसके बाद में आता है हमारा और्गानिक चैमिस्ट्री और से घ्राइन के पूरे फाइफ चैक्टर से हिमारे पास में और वह है हमारे इर के फैरे हैं केट ली अट यहें और उसके बाद में हमारे पास देखोगी तो लगबक सभी चाप्टर को और फोड़ा सा जादा वेटेज जो है वह है अल्डी हैट सैंट के टोस चाक्टर को तो हमें क्या करना है कि अभी हमारे पास में फूर मंस बचे हुए तो फूर मंस में हम क्या-क्या स्काटेजिय अपलाई करने वाले हैं हम सबसे पहले देखेंगे कि किसी भी चॉपिक को प्रिपेर होना चाहिए रैट बेसी कॉंजब्स में क्या करोंगी कि आपका क्लास 11 का जो है नॉमेंक्लेचर वाला पार्ट जो है कुछ रियक्शन मेकनिसम्स जो है यह सभी पार्ट की माइन में क्लारिटी होनी चाहिए कि इस टॉपिक से उसका क्या क्या करनेक्शन है तो जब मैं आपको जो क्लासेश शुरू करूंगी उस क्लासेश में मैं इन सभी टॉपिक्स को आपको बताते चलूंगी अब जो हमारे फर्स तींग है प्लानिंग की जो सबसे पहले तो यह होना चाहिए आपकी NCRT की रिडिंग जो है हम किस तरीके से स्टार्ट करेंगे आप क्या करने वाले हैं आप NCRT बुक जो है वो ओपन करेंगे साथ में ही आप एक अपना हाइलाइटर या फिर कलर्ड पेन भी साथ में रखिए बिटा देखो NCRT को पढ़ते समय उस NCRT की हरे एक चीज जो है हाइलाइट करना बहुत ज़रूरी है अगर आप बुक पे कुछ भी नहीं करना चाहते तो आप क्या करेंगे आप एक पेज अपने साथ में रखेंगे और उस पेज में वही पर लगाएंगे जहां पर आप उसका स्टड़ी कर रहे हो और उस पेज में एक्स्ट्रा चीजे जो है वो डाउन करके रखेंगे तो उससे क्या होगा कि जब आप टॉपिक पढ़ रहे है उस टॉपिक के वही पर आपको यह चीजें लिखके रखनी है कि यह पर्टिकुलर टॉपिक में क्या दिया गया है और इसको कैसे स्टड़ी करना है रहेट यह तो होगे आपकी पहली पक्त सेकेंड तिंग जो है वह हमारी क्वेशन बैंक अब आप क्या करेंगे कि जैसे कि जितने भी जैसे हमने एक चाप्टर प्रिपेर कर लिया है तो उस एक प्रिपेर्ड चाप्टर से बहुत सारे नंबर ऑफ प्वेशन जो है हमें सॉल्फ करना पड़ेगा स्टूर जैसे कि आप सबको पता है कि क्लास 12 का जो केमिस्ट्री का सिलेबस से उन्होंने अचुल चाक्टर के अंदर आप को पहले बी बता चुकी हूँ तो अब जो मैंने अभी बता यह थे क्रीशन की क्ण Bub पी वाई क्यूज मतलग क्या होता है कि previous year questions previous year question जो है हमें solve करना है अब previous year questions में क्या करेंगे हम chapter wise जो है chapter wise हम उस particular chapter में से कौन से previous year questions में questions आये थे आप उन questions को solve कर सकते हैं और जब आप solve करना start करो यह से कि अगर मान के चलिए आपने एक chapter पढ़ लिया जैसे solution आपने पढ़ लिया हो, solution के previous years के questions जो आपने start करना solve कर दिये और मान के चलिए कि आपने एक chapter में से अगर 20 questions भी solve कर दिये कितने 20 questions भी solve कर दिये तो मतलब 10 chapters के आपके पास में 200 questions होंगे और ये 200 questions before your final board examination आपके लिए बहुत जादा useful होंगे अब देखिए जैसे कि हमारे पास में जो तीन चाप्टर है यह हमारे निमारिकल बेस्ट चाप्टर जो कि हैं हमारे physical chemistry से जैसे solution चाप्टर है electro chemistry और एक आता है chemical kinetics इन तीनों चाप्टर में से निमारिकल बेस्ट questions आएंगे तो निमारिकल की हमें अच्छे से practice करनी है इसके लिए हम क्या करेंगे हमारे इन तीनों चाप्टर में से जितने भी formulas है जितने formulas है तो उन formulas को एक paper पे proper तरीके से stick लिखेंगे with color हाइलाइट करके रखिए और आप जहां पर भी पढ़ाई करते हैं उस पढ़ाई करने वाली जगह पे उन सभी formulas को आप paste करके रखिए ताकि आपको याद रहेगा कि हमें इस formula में हमें यह formula अगर इस formula के basis पे अगर कोई मेकानिसम से और हमारे पास में approximately 29 नेम्ड रियाक्शन हैं तो इन 29 नेम्ड रियाक्शन की और 7 मेकानिसम की हम बहुत ही अच्छे से प्राक्टिस करेंगे अगर आपको अच्छा लगता है कि मैं इस पर्टिकुलर वीडियो बनाओ तो आप मुझे comment section में लिखिए मैं पूरा शेर दो करूंगी ताकि आपपको पढ़ने में आसानी होरा हमारा जो target हां इंढोरा counts तो यह हो गया हमारा इनार्गनिक में क्या करना है और यह दो में क्या करना है है इन अमारे दो मिन दो ही चाप्टर से जैसे कि D.N.F. लॉक ऐलिमिन्न और को ओडिनेशन कमपउंग्स और इन दोनो चाक्टर में यह साथ पढ़ेंगे एक साथ पढ़ने का मतलब क्या हुआ कि आपने पहले कोडिनेशन चक्टर फिनिश कर दिया उसके सब लिख लिए केमिकल प्रपरटीज क्या है फिस्वीकल प्रपरटीज क्या है उसके किस के टाइप के रिसन साती यह हमने पूरा पढ़ने उसके तुरंध बार्मिंट पूर् करते हैं अगर आप NCR team reading करते हैं properly और साथ में ही आप formulas named reaction की और mechanism की एक separate sheet बनाते हैं तो आपको 90 plus mark score करना बहुत ही easy हो जाएगा so student I hope आप सभी को यह मेरा video अच्छा लगा होगा worth watching लगा होगा अगर ऐसा है तो आपके में सभी friends के साथ में इसको share करना ना भूले और अगर आप मेरे channel पर नए है तो channel को subscribe करना बिल्कुल भी नहीं भूना है और अगर आपकी कुछ भी crazy से तो आप comment section में लिखे I'll definitely answer your all wins thank you students and have a good day